कॉंग्रेस ब्रीट कर दिया तंकवार्थ को उसके बाद एक बज़े के करीब कॉंग्रेस दफ्तर में प्रेस कॉंफरेंस के समय वो कॉंग्रेस में शामित होंगे लोगसबा चुनाव के लिए त्रिनमूल कॉंग्रेस ने गोशना पत्र जारी कर दिया इसके अलावा दस दिनों के काम की योजना को बढ़ा कर दो सो दिन का करने का भी ऐलान किया गी गोशना पत्र के मताबिक तुनमूल कॉंग्रेस जी एस्टी की समीक्षा करेगी और समीक्षा के बाद ही इसे लागू किया जाएगा मद्रप्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री और कॉंगिस नेता दिगवजा सिंग ने भुपाल से उमीदवार खोशित होने के बाद बुदवार को भुपाल के प्रसंद कुफा मंदिर में पूजा अर्चना की हाला कि दिगवजा सिंग का कहना है कि इस पूजा अर्चना और मंदिर दर्शन को चुनाव से चोड़ कर ना देखा चाय लेकिन हकीकत ये भी है कि पिछले एक महिने में दिगवजा सिंग ने 12 मंद्रों और मठों के दर्शन किये हैं लेकिन दिगवजा सिंग मंद्रों में दर्शन को अपना जीवन शैली बता रही है बिहार के सुपॉल में महागटबंधन के संभावितों मीदवार पर सियासत तेज हो गई है खबर है कि कॉंग्रेस अपने खाते की इस सीट से मौझूदा सांसा दरंजीत रंजन को फिर टिकेट देने की तैयारी में जिसके विरोध में RJD नेता एक जुठ हो गए और पार्टी के बड़े नेताओं से चुनाव मैदान में RJD यों मीदवार को उतारने की मांग करते हुए प्रदर्शन करने लगए RJD कारिकर्टाओं ने दावा किया कि उन्होंने कई दिन पहले ही सभी कारिकर्टाओं का संदेश पार्टी के बड़े नेताओं तक पहुचा दिया था और जेडी नेताओं के विरोध पर कॉंग्रेस ने सीटों के बटवारे का फैसला बड़े नेताओं का बताते हुए उन्हें शांत रहने की सलाह दी इंडिये ने आर जेडी और कॉंग्रेस के बीच हुए इस मदभेद को उनके जनाधार से जोड़ दिया पीम मोदी के लोगसभाज शेत्र वारनसी में बीजेपी ने अंतरिक्ष के शेत्र में भारत को मिली काम्यादी का जश्न मनाया कारिकर्ताओं ने मिशिन शक्ती की सपलता पर एक दूसरे का मुह मीठा करवाया और बीजेपी कारिकर्ताओं ने सड़क पर ढोल बजवा कर जम कर डांस किया इस बीच कारिकर्ता हाथ में बीजेपी के जंडे लेकर नाश्टे दिखे डांस की समय कारिकर्ताओं ने पीम मोदी के समर्थन में नारे बाजी भी की अंतरिक्ष में चोथी सुपर पावर के रूप में भारत का स्थान दिलाना ये राष्ट के लिए एक बहुत बड़ी उपलब्दी है जश्न मनाने के लिए जमा हुई बीजेपी नेताओं ने एक दूसरे को मिठाई खिला कर बधाई दी और जैसे ही सबाँ खत्म हुई तो बीजेपी कारе करताओं ने लोगों को खाने के पैकेट बांटने शुरू कर दी जिसके बाद लोगों में खाने के पैकेट के लिए लूट मच गई मिठाई के डिबों में पैक किये गए खाने को पाने के लिए लोग छीना जप्ती करने लगे अफरात अफरी के माहौल में कुछ लोगों को खाने का पैकेट मिल गया लेकिन जिने नहीं मिला वो खाने के पैकेट माटने वालों पर ही तूट पड़े और उनसे बहस करने लगे भीड को बेकाबू होता देख थोड़ी देर में खाना बांटना बंद कर दिया